हेलो मेरे होनहार बच्चों, आप सभी कैसे हैं? आशा करती हूँ अच्छे होंगे, मस्त होंगे और तंदुरुस्त भी होंगे बिल्कुल मेरी ही तरह। तो बच्चों आज के सेशन में हम क्या स्टार्ट करने वाले हैं ये सोच रहे होंगे, क्योंकि भाई हमने अब तो अभी बहुत दिन के बाद आप लोगों से मेरी मुलाकात भी हो रही है और भाई आज के लेक्चर में एक इंपॉर्टेंट छोटा सा ही टॉपिक है, पर मैं सोची कि दो दो तीन तीन मिनट का आप लोगों के लिए बनाते जाऊं, कुछ नहीं होता, क्योंकि अगर पेपर में आ गया बेटा तो आपको ईजी पड़ जाए, क्योंकि अभी जो है पेपर का जो है टाइम चल रहा है और सब बहुत ही ज़्यादा पढ़ने में लगे ही हुए हो, मुझे पता है, ठीक है। तो हिंदी का पेपर भी हो चुका है, english का भी हो चुका है, physics chemistry भी लगभग हो ही गया है और अब हम स्टार्ट करने वाले हमारे Biology का पेपर, जो कि 15 से अपना 27 तारीख, 27 तारीख को हमारा पेपर है और हमारे 27 तारीख के पेपर में हमको क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें पढ़ना है। हालांकि मैं पुराना आपका पूरा जो लेक्चर है खत्म करी हुई हूँ, लेकिन बहुत सारे ऐसे भी प्रश्न हैं जो आप शुरू से जो पढ़ते जाते हो ना बेटा, वो चीज़ आपको एकदम दिमाग में रहती है, ठीक है। तो हर प्रश्न को बताना एकदम पॉसिबल नहीं हो पा रहा है कि मैं पूरे को ही बता दूँ, पूरा आंसर करते करते कुछ मुझे, मुझे बहुत ज़्यादा समय लग जाएगा, ठीक है। लेकिन जितना भी है बहुत ही है, सफिशियंट है, आप इतना को एटलीस्ट करते जाओ और मैं और आप लोगों के लिए क्वेश्चन प्रोवाइड कराते जाऊंगी, लगभग आपके एग्जाम्स तक के तो मैं पूरा करवाते जाऊंगी, ठीक है। तो चलिए मैं स्टार्ट करते हैं, एक छोटा सा टॉपिक है जो कि स्टार्ट करेंगे ओजोन परत। हालांकि ये हमारे पर्यावरण का चैप्टर है और थ्री, थ्री मार्क्स के क्वेश्चन में ये आता है, ठीक है। तो 3 नंबर का ये प्रश्न है ओजोन परत बेटा। और ओजोन परत क्या होता है बहुत सारे बच्चों को पता होगा, क्योंकि ये हमने 10वीं में भी पढ़ा हुआ है। तो 10वीं में भी पढ़ा हुआ है तो वो चीजें तो दिमाग में बैठती ही, हमको पता ही है ना। तो चलिए मैं स्टार्ट करते हैं हमारा 10वीं का जो 16वां अध्याय का जो हमारा चैप्टर है उसका नाम क्या टॉपिक है, 16वां अध्याय जो है पर्यावरण प्रदूषण के बारे में है, पूरा प्रदूषण ही पढ़ते हैं अपन, उसी में एक टॉपिक आता है क्या, ओजोन परत, ठीक है बेटा। तो ओजोन परत के बारे में हम जानेंगे, ओजोन परत का अपक्षय बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसके लिए विभिन्न विभिन्न प्रकार की संधियां हो रही है, पता ही होगा आप लोगों को कि, अ, बहुत चर्चे में चल रहा है, इंटरनेशनल लेवल पर चल रहा है कि भाई ओजोन परत को बचाओ, ओजोन लेयर हमारा खत्म हो रहा है, बहुत सुना होगा। आए दिन ये न्यूज़पेपर में दिखाता है, बड़ा बड़ा हेडलाइन, विभिन्न देशों के लोग, इतने लोग बैठे हुए हैं, इस बात पर चर्चा कर रहे हैं, हेडलाइन है ये, पेपर में आए दिन इसके बारे में हमने सुना हुआ है, ठीक है। आप लोग पेपर पढ़ते होगे तो फिर ध्यान ही होगा, नहीं तो फिर अ, चले जाओ, पेपर तो पढ़ना नहीं है, है ना। तो चलिए भाई स्टार्ट करते हैं हमारा टॉपिक जो है ओजोन परत अपक्षय। तो देख लो भाई ये क्या होता है, ओजोन परत अपक्षय क्या होता है। और इस ओजोन परत अपक्षय में बेटा, इस ओजोन परत अपक्षय में मेन काम होता है ओजोन का, ठीक है। तो आप लोगों को सबसे पहले तो ये पता होना चाहिए एक्चुअल में ओजोन क्या है। ओजोन जिसको अपन क्या बोल देते हैं, ओ थ्री कहते हैं। क्या बोलते हैं बेटा, ओ थ्री, ठीक है। आप ये सोच रहे होंगे मैडम ओ थ्री मतलब है ना, ओ थ्री मतलब यही तो है ओजोन बेटा, यही तो है क्या, ओजोन है।
ठीक है, जबकि ये O2 जब हम लिखते हैं तो क्या लिखते हैं, ऑक्सीजन गैस लिखते हैं ना। जब इस ऑक्सीजन गैस में एक ऑक्सीजन जो है और जुड़ जाए, ये O जब और जुड़ जाए तब ये क्या बना देगा, O3 बना लेता है बेटा, ठीक है। इसी को हम क्या बोलते हैं, ओजोन परत कहते हैं, ठीक है। और यही ओजोन परत जो होता है ये हमारी पृथ्वी के लिए बहुत ही ज्यादा जरूरी होता है। आपने देखा होगा नाइट्रोजनस जो गैसें होती है, ठीक है, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड जो गैसें होती है, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड गैसें जब टूटती है हमारे वातावरण में, जब ये टूट जाती है, ठीक है, जब ये टूटती है तो किस में कन्वर्ट हो जाएगी भाई, नाइट्रोजन में, और किस में, ऑक्सीजन में ये कन्वर्ट हो जाती है, यही होता है ना। लेकिन वातावरण में ऑक्सीजन जो है स्वतंत्र रूप में भी पाया जाता है, सिर्फ और सिर्फ ऑक्सीजन, ठीक है। ये आ, आपके ऑक्सीजन के दो मॉलिक्यूल नहीं, ऑक्सीजन सिंगल फ्री ऑक्सीजन, ठीक है। तो ये जब ऑक्सीजन जब है ये O2 के साथ जब क्रिया करता है तो क्या बना लेगा, O3। यही परत जो होता है, यही परत हमारे पृथ्वी को क्या करता है बेटा, प्रोटेक्ट करता है। क्लियर है? पहले समझो, ठीक है, पहले समझ जाओ कि होता क्या चीज है, नहीं तो पता चला आपको ऑक्सीजन O3 पता ही नहीं है क्या है। तो ये चीज होता है। तो हमारे आ, आ, आपके एटमॉस्फेयर में यानी कि वातावरण में जो नाइट्रोजन डाइऑक्साइड गैसें होती हैं, जब ये टूटती है, जब ये विघटित होती है, तब ये नाइट्रोजन और ऑक्सीजन दोनों क्या हो जाते हैं, विघटित, अलग हो जाएंगे। और यही जो O2 होता है इस फ्री ऑक्सीजन के साथ क्रिया करके क्या बना लेता है, O3 का परत बना लेता है। और यही जो परत होता है हमारी पृथ्वी को क्या करता है, प्रोटेक्ट। अब किससे प्रोटेक्ट करता है ये इंपॉर्टेंट। भाई आपने तो कह दिया भाई ये परत जो है प्रोटेक्ट करता है, तो किससे प्रोटेक्ट करेगा ये इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले तो आप इस चित्र को ध्यान से देखो भाई ये क्या चीज है, ठीक है। तो आपको ये दिखाई दे रहा है क्या बेटा, ये सूर्य है, सनलाइट है। ये क्या है भाई, सनलाइट है भाई, ठीक है। अब इस सनलाइट को ध्यान से देखो, मतलब सूर्य है हमारा, और सूर्य की रोशनी यहाँ से क्या हो रही है भाई, पड़ रही है कहाँ, हाँ हमारा क्या है, पृथ्वी है, ठीक है। ये हमारा पृथ्वी है बेटा, और हमारी पृथ्वी कैसी होती है, गोल होती है, ठीक है ना, थोड़ी सी चपटी होती है लेकिन, ठीक है, याद रखना। पृथ्वी जो है यह हमारा पृथ्वी है, और पृथ्वी पर जीव जंतु है तो पाए जाते हैं ना, पेड़ पौधे जीव जंतु सभी समस्त प्रकार के सजीव और निर्जीव प्राणी यहाँ पर मौजूद होते हैं, ठीक है। तो ये जितने भी हमारा जो पृथ्वी है, पृथ्वी हमारा नीचे है और सनलाइट हमारा ऊपर है। तो जब सूर्य की रोशनी धीरे से हमारे पृथ्वी पर आएगी, धीरे धीरे करके यहाँ तक जब पहुंचती जाएगी बेटा, तो ध्यान दो, आ रही है, आ रही है सनलाइट की किरणें, डिफरेंट डिफरेंट टाइप के रेसेस आ रहे हैं, जिसमें से एक नाम आप सुने होंगे यूवी रेस। क्या बेटा, UV rays A, UV rays B, UV rays C, ये सब यूवी रेस यानी कि अल्ट्रा वायलेट किरणें जो होती हैं, ये हमारी पृथ्वी पर क्या होती है, पहुंचती है। ठीक है, अब बताओ यदि ये अल्ट्रावायलेट किरणें जो हमारी पृथ्वी पर पहुंची, अच्छा ये भी याद रखना, अल्ट्रावायलेट किरणें जो होती है ये हमारे जीव जंतु के लिए बहुत हानिकारक होती है बेटा। आपने सुना होगा यूवी रेस आ गया, कैंसर से पीड़ित हो गया, आपने बहुत सुना होगा, ठीक है, लंग्स डैमेज हो गया, आंख की रोशनी चली गई। तो ये क्यों हो रहा है? ये यूवी रेस की वजह से होता है बेटा। क्यों? क्योंकि ये अल्ट्रावायलेट किरणें जो होती है हमारे जितने भी जीव जंतु होते हैं, पेड़ पौधे होते हैं, यानी कि पृथ्वी पर पाए जाने वाले समस्त प्रकार के जो सजीव जगत होते हैं उनको ये क्या करता है, हार्मफुल इफेक्ट, हार्मफुल प्रभावित करता है। ठीक है, यानी कि उसके लिए हानिकारक है ये। तो भाई यूवी रेस हानिकारक है, कहाँ से आया? सनलाइट से आया है ना। सूर्य के प्रकाश की किरणें आ रही है, पृथ्वी पर पहुंच रही है, तो सूर्य के प्रकाश की किरणें जो है यानी कि यूवी रेस जो है, सूर्य के प्रकाश में डिफरेंट डिफरेंट टाइप के रेसेस होते हैं ना, जिसमें से एक हमारा अल्ट्रावायलेट किरणें है और अल्ट्रावायलेट किरणें यानी कि पराबैंगनी विकिरण जो होता है हमारे पृथ्वी के लिए हानिकारक है। किसके लिए भाई? पराबैंगनी विकिरण जो होता है हमारी पृथ्वी के लिए, हमारी पृथ्वी है, ठीक है, और इसके लिए क्या होता है, हानिकारक होता है। भाई अब हानिकारक है तो हमको इसको क्या करना है, बचा के रखना है। हमारी पृथ्वी को क्या करना है, बचा के रखना है। तो बचाने के लिए बेटा हम क्या करते हैं, यहाँ पर एक लेयर बन जाता है पृथ्वी में, जिसको हम क्या बोलते हैं बेटा, ओ थ्री लेयर कहते हैं, यानी कि ओजोन लेयर कहते हैं। इतनी बातें समझ आ रही कि नहीं आ रही भाई? जरूर बताओ मुझे, क्या कहते हैं बेटा इसको, ओजोन लेयर कहते हैं। और यही ओजोन लेयर बेटा जो होता है यही हमारे पृथ्वी को बचा करके रखता है, यानी कि ओ थ्री बेटा, ओ थ्री जो होता है हमारी पृथ्वी पर एक लेयर बना देता है, और यही लेयर जो होता है ये क्या करेगा, जो सनलाइट आ रहा है उसको क्या कर रहा है, रोकने का काम करता है। मतलब सनलाइट में प्रेजेंट जो यूवी रेस है उसको क्या कर देगा, रोक देगा। इतनी बातें समझ आई? तो ये जो अपक्षय जो शब्द लिखा है, अपक्षय मतलब ये होता है क्या, इसको कहते हैं डिप्लेशन भी कहते हैं। डिप्लेशन मीन्स अपक्षय यानी टूटना, यानी कि खत्म होना, यानी कि नष्ट होना, ठीक है। तो भाई आप देखो कि ओजोन परत अपक्षय, ओजोन परत तो समझ आ गया, यूवी रेज भी समझ आ गया जो कि हानिकारक है हमारे लिए, ठीक है। तो अब क्या होता है, अपक्षय मतलब ये धीरे धीरे नष्ट हो रहा है। हमारा जो ओजोन परत जो लेयर होता है बेटा वो क्या हो रहा है, धीरे धीरे क्या हो रहा है, नष्ट हो रहा है। अब क्यों नष्ट हो रहा है भाई, अभी तक तो ये बचा रहा था, लेकिन अपक्षय क्यों हो रहा है ये, इसी के बारे में हम चर्चा कर रहे हैं। तो इतनी चीजें आप लोगों को क्लियर हुई ओजोन परत के बारे में, यूवी रे सनलाइट से आ रही है, क्या होता है, इतनी चीजें क्लियर हो गई होगी मुझे ऐसा लगता है, ठीक है। तो चलो भाई अब हम देखेंगे इस अपक्षय के बारे में, हम समझते हैं कि आखिर ये जो अपक्षय का कारण क्या है और क्या होता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो एक चीज बना हुआ है, ये हमारी क्या है भाई, ये हमारी पृथ्वी है, और पृथ्वी के ऊपर देखोगे तो कुछ डिफरेंट टाइप के लेयर दिखाई दे रहे हैं। लेयर दिख रहा है, आपने सुना होगा ना, देखो ट्रोपोस्फियर, ओजोन होता है, स्ट्रेटोस्फियर, ये दुनिया भर के क्या होते हैं, बहुत सारे लेयर पाए जाते हैं, ठीक है। ठीक, अब इस जो लेयर होता है, आप देखो बीच में क्या लिखा है, ओजोन लेयर लिखा है कि नहीं? यही ओजोन लेयर इस पृथ्वी को क्या कर रहा है, बचा रहा है बेटा, ठीक है। अब देखो, अब अब ओजोन लेयर जो है इसको बचाया। अब देखो यहाँ से जो सनलाइट आ रही है, यानी कि यूवी रेस आ रही है, ये आपके स्ट्रेटोस्फियर वाले भाग में आ रहा है ऊपर में, और ये नीचे नहीं, ये ओजोन के नीचे नहीं आ रहा है बेटा, क्योंकि ओजोन लेयर क्या कर रहा है, उसको इस यूवी रेस को नीचे आने से रोक रहा है, ठीक है। तो इसको प्रोटेक्ट कर रहा है। तो भाई अब इसको रोकने का काम कौन किया, ओजोन। तो ओजोन हमारे लिए अच्छा हुआ, ओजोन हमारे लिए क्या हुआ, अच्छा हुआ। अब एक चीज याद रखो, मान लो जाए ये ओजोन परत नहीं रहेगा तब क्या होगा भाई, ओजोन परत नहीं रहेगा तो ये जो यूवी रेस है हमारे कहाँ चली जाएगी, पृथ्वी पर आ जाएंगी बेटा। कहाँ चली जाएंगी, पृथ्वी में आ जाएगी बेटा हमारी यूवी रेस। और यूवी रेस जैसे पृथ्वी पे आएगी पेड़ पौधों को नष्ट करते जाएगी, समझ आ रहा है, पेड़ पौधे जीव जंतुओं को नष्ट करते जाएंगी, इंसानों को नष्ट करते जाएगी, मतलब हमारे ह्यूमन बीइंग को नष्ट कर देगी और समस्त प्रकार के जीव जंतुओं को, को भी नष्ट कर देती है, ठीक है। दुनिया भर की बीमारियां आती है, फेफड़ों का कैंसर, लंग, दुनिया भर के आप सुनते होंगे कैंसर ज्यादातर आपने सुना होगा, इसलिए हाईलाइट कर देती हूँ, ठीक है। तो चलो भाई अब बताओ कि इस ओजोन लेयर जो है अपक्षय यानी कि खत्म हो रहा है, बहुत सुना होगा कि ओजोन परत जो है बहुत पतला हो गया लेयर, इसमें छेद आ गया है, दुनिया भर का बहुत सुना होगा, ठीक है, कि छेद आ गया, क्या हो गया पता नहीं, फलाना ढकाना, ठीक। तो ये ओजोन परत में बेटा आखिर छेद कैसे हुआ, आखिर ये पतला कैसे हो रहा है? तो आपने एक गैस का नाम सुना होगा बेटा, उसका नाम क्या है, सी एफ सी एस, ठीक है। अब इसका क्या नाम है भाई, अच्छा ये याद करो, हमने एक एक नंबर वाले क्वेश्चन में इसके बारे में बात की है। क्या होता है भाई सी एफ सी एस का फुल फॉर्म क्या होता है मुझे बताओ, ये कौन सी गैस है? चलो चलो आप लोग भी कमेंट करके मुझे बताया करो कि सी एफ सी एस का फुल फॉर्म क्या होता है, मैंने पूछा भी है और आप लोग कमेंट भी करोगे और यहाँ पर देखो भी, क्योंकि इसको बताना जरूरी है मुझे, ठीक है। तो ये इसका पूरा नाम होता है बेटा क्लोरो फ्लोरो कार्बन, ठीक है, क्लोरो फ्लोरो कार्बन इसका पूरा नाम है, ठीक है। तो ये जो क्लोरोफ्लोरोकार्बन जो गैसें होती हैं ये होती है हमारी पृथ्वी के लिए हानिकारक, ठीक है, क्योंकि ये हमारे ओजोन लेयर को क्या कर देती है बेटा, वो नष्ट कर रही है, मतलब धीरे धीरे उसको क्या कर रही है, खत्म कर रही है। और इसी गैस के कारण ही क्या हो रहा है, हमारा ओजोन परत पतला होते जा रहा है, ठीक है, छेद आ रहा है, ठीक है। आपने सुना होगा और क्या कारण हो सकता है भाई, ये तो है ही उसका कारण, साथ ही साथ आप सुने होंगे एसी, ठीक है ना, एयर कंडीशनर आपने सुना होगा, एसी फ्रिज, रेफ्रिजरेटर, है ना, तो इन सभी के कारण क्या होता है, ये जो जितनी भी इनसे गैसें निकलती है बेटा, ये हमारे पृथ्वी के लिए हानिकारक होती है और यही क्या करती है, ओ थ्री को यानी कि ओजोन लेयर को धीरे धीरे पतला और नष्ट और छेद कर रही है, ठीक है। अब इसी के कारण अभी बहुत सारी बीमारियां जो है यूवी रेस के कारण हो रहा है, क्योंकि ये पतला हुआ, इसके चलते ही जो ये सन यूवी रेस है हमारी पृथ्वी पर दिन ब दिन दिन ब दिन नीचे आते जा रहा है, ठीक है। तो इसको हमको बचाना जरूरी हो गया है। तो अब बचाएं कैसे, हम तो देख लिए भाई ये ऐसे, इस कारण तो यही है, है ना, लेकिन अब हम इसको कैसे बचाएंगे भाई बताओ। सीधी सीधी बात है, आप क्लोरोफ्लोरो गैस को प्रतिबंध करो, बहुत कम यूज करो, ये बहुत प्रतिबंध ही कर दो इसको, ठीक है। एसी जितना हो सके कम यूज करें, आप कूलर यूज कर लो, क्या दिक्कत है, ठीक है। तो एसी है, फ्रिज है, उसका भी यूज कम किया जाए, कम से कम हो, इतना कहने का मतलब ये कम से कम यूज हो, तो ये सारे इससे बचा जा सकता है। तो ये रहा आपका ओजोन लेयर ओ थ्री लेयर के बारे में, जिसके बारे में हमने बात की थी, ठीक है। तो एक ये वही चीजें हो गई, ठीक। तो ओजोन परत अपक्षय के क्या क्या दुष्प्रभाव है, इसको भी देखो भाई क्या क्या होता है। आपने सुना होगा त्वचा में जलन, त्वचा का कैंसर। क्या होता है भाई, त्वचा में जलन होता है, त्वचा का कैंसर हो जाता है, ये देखो ना त्वचा का कैंसर, ठीक है। रोग प्रतिरोधक शक्ति जो होती है हमारे अंदर, जो प्रतिरोधक क्षमता जो होती है वो क्या होती है, हास यानी कि कमी होती जाती है इसके कारण, ठीक है। आंखों का कैंसर आपने सुना होगा। तो इतनी सारी डिसीज जो होती है ये होता ही है, साथ ही साथ पेड़ पौधों को भी क्या कर रहा है, नष्ट कर रहा है, क्षति पहुंचा रहा है, ठीक है। तो ये उसकी क्या था, कुछ दुष्प्रभाव था, ठीक। अब इसके लिए एक प्रोटोकॉल भी लाया गया था 1987 से 2012 में, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, ठीक है। विभिन्न देशों का एक संगठन है मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, जिसमें हम क्या करते हैं, आ, मतलब इस बीच में लाया गया है, विभिन्न देशों के समूह बैठते हैं, चर्चा करते हैं और इसको हम कैसे कम कर सकते हैं, ओजोन लेयर को कैसे बचा सकते हैं, इस पर पूरा बात किया जा सकता है। और मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल वही होता है, उन्नीस सौ सत्तासी से 2012 में भी हुआ है, नेक्स्ट भी हुआ होगा। आप लोग पेपर पढ़ते रहेंगे तो आप लोगों को और जानकारी हो जाएगी इसके बारे में, ठीक है। तो चलिए भाई, आपने देखा कि क्या होता है ओजोन लेयर, कैसे रोकते हैं, क्या करते हैं, ये सारा चीज हमने बता दिया। तो ये हमारा था ओजोन परत अपक्षय, इंपॉर्टेंट है पेपर के लिए, तो इसको जरूर पढ़ के जाएं, ठीक है। तो चलिए भाई इजाजत दीजिए मुझे, आ, और भी आपको टॉपिक्स चाहिए, आप एक, एक किसी ने मैसेज किया था, मैंने देखा है कमेंट में, उसमें फर्स्ट चैप्टर का बेटा, फर्स्ट चैप्टर का किसी ने मैसेज किया है कि फर्स्ट चैप्टर में फाइव मार्क्स के क्वेश्चन कौन से आ सकते हैं, उस पर बनाइए करके, ठीक है। तो मैं जरूर इसके बाद जस्ट वही मैं लेक्चर जो है मैं बनाने वाली हूँ आप लोगों के लिए, तो बिल्कुल बिल्कुल चिंता मत करिए, जितना आप लोग बोलते जाएंगे मैं उतना आप लोग के लिए हेल्प करते जाऊंगी। आप लोग मुझे कमेंट ज़्यादा से ज़्यादा किया करें, लाइक ज़्यादा किया करें, ताकि मुझे भी प्रोत्साहन मिले, सपोर्ट मिले और मैं और आप लोगों के लिए मेहनत करते जाऊँ, ठीक है। तो पंद्रह से सत्ताईस तारीख एकदम दिमाग में बैठा लो, जितना हो सके क्वेश्चन मेरे से पूछ सकते हो, जितना बोल सकते हो कि आ, ये बता दो वो बता दो, मैं सब करने के लिए तैयार हूँ। बस आप लोग कमेंट थोड़ा-थोड़ा करते रहें ताकि मेरे दिमाग में ये रहे कि कोई ये बच्चा ये पूछ रहा है तो मैं इस पर बात करूँ, ठीक है। तो चलिए भाई इजाजत दीजिए, नेक्स्ट टॉपिक आएगा हमारा फर्स्ट चैप्टर का जो कि फाइव मार्क्स का क्वेश्चन बनता है। चलिए धन्यवाद।